Hello everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started history series of class 6. This is the fifth and last lecture of chapter 12 that is buildings, paintings and books. तो buildings, paintings and books book का ये हमारा पांचवा और आखिरी lecture है और class सिक्स का भी ये हमारा आखिरी lecture है। इसके बाद हम लोगों का class सिक्स का History सीरीज समाप्त हो जाएगा। तो पिछले lecture में हम लोगों ने दो एपिक यानी कि दो ग्रंथ जिसमें रामायण और महाभारत का थोड़ा सा ब्रीफ देखा था, स्टोरी क्या था उसका, और एक ऑर्डिनरी स्टोरी भी करा था हम लोगों ने जो एक बंदरों के राजा के बारे में स्टोरी था। आज का हमारा टॉपिक है राइटिंग बुक्स ऑन साइंस। तो उस टाइम जो है जिस पीरियड का बात हो रहा था तो उस पीरियड में ही एक ट्रेंड चलता है साइंस के बारे में, विज्ञान के बारे में किताबों को लिखना, और ये हम इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं अभी। This was also the time when Aryabhatta, a mathematician and astronomer, wrote a book in Sanskrit known as Aryabhatiyam. तो ये वही पीरियड है। कौन सा पीरियड? तो जिस पीरियड में सारे पुस्तक वगैरह लिखे गए, गुप्ता हर्षा का पीरियड खत्म हुआ और उसके बाद का ये पीरियड है। लगभग छः सात सौ बोल सकते हो एडी, हालांकि सॉरी हाँ एडी, लेकिन इसका कोई खास पीरियड नहीं है। एक तरह से ये चलता हुआ पीरियड है, एक फ्लो है। History जो है एक फ्लो है, इसमें डेट जो है हर चीज़ का आप मेंशन नहीं कर सकते हैं, स्पेशली एंशिएंट वाले टाइम का। एंशिएंट History जो है उसका आप स्पेसिफिक डेट नहीं दे सकते, एक पीरियड होता है, एक काल होता है। उसके बाद मेडाइवल में थोड़ा बहुत डेट स्टार्ट हो जाता है, लेकिन मॉडर्न History में एक एक डेट वाइज एक एक मतलब डेट इंपॉर्टेंस आता है आपको मॉडर्न और मेडाइवल में। एंशिएंट में डेट का उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि सोर्सेस का ही कमी है, हमको पता ही नहीं है। उस टाइम लोग उतना History को लिखते ही नहीं थे, मेंशन ही नहीं करते थे। तो अब हम लोग इसके बारे में देखते हैं कि आर्यभट्ट जो कि भारत के क्या थे, महान जो मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर थे। एस्ट्रोनॉमर क्या होता है? जो एस्ट्रोनॉमी करता है, यानी कि स्पेस से रिलेटेड चीज़ों के बारे में जो पढ़ता है, लिखता है उसी को। तो उन्होंने क्या किया, एक संस्कृत में एक बुक लिखा जिसका नाम था Aryabhatiyam. He stated that day and night were caused by the rotation of the earth on its axis, even though it seems as if sun is rising and setting every day. तो उन्होंने आर्यभट्टियम में बताया कि ये जो दिन और रात होता है ये अर्थ का रोटेशन के कारण होता है अपने एक्सिस पे, यानी कि पृथ्वी जो है अपने एक्सिस पे क्या करता है, रोटेट करता है, और इसी के कारण क्या होता है, दिन और रात होता है। देखने से ऐसा लगता है कि सूर्य जो है आता है और चला जाता है, ऐसा लगता है, फील होता है कि सूर्य निकलता है और फिर चला जाता है, लेकिन पहले भी लोगों को यही लगता था, लेकिन ये क्या है, गलत है। सूर्य जहाँ है वहीं स्टेबल है और अर्थ जो है उसके चारों तरफ से चक्कर लगाता है और अब अपने एक्सिस पे भी रोटेट करता है, जिसके कारण डे एंड नाइट होता है, और इसको आर्यभट्ट ने बताया था। He developed a scientific explanation for eclipses as well.
उन्होंने एक्लिप्स का या जो ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण वगैरह सुने होइएगा, तो उसको सोलर एक्लिप्स और लूनर एक्लिप्स बोलते हैं। तो उन्होंने एक्लिप्स का एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, एक तरह से साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन भी दिया कि क्यों सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण वगैरह लगता है। इससे पहले लोग क्या था, उसको सूर्य ग्रहण में सूर्य भगवान का क्या कुछ ऐसा मतलब देवी देवता से लिंक करके देखते होंगे, कुछ भी साइंटिफिक नहीं सोचते थे लोग। लेकिन आर्यभट्ट ने इसके बारे में सबसे पहले आर्यभट्टिया में स्टेट किया, लिखा। He also found a way of calculating the circumference of a circle. तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले जो है एक तरीका निकाला कि सर्कल का जो है एक मतलब गोलेकार कोई भी मतलब शेप है उसका कैसे सरकमफियरेंस निकाला जाए, which is nearly an accurate as formula we use today. और आज जो हम लोग सर्कल का सरकमफियरेंस निकालने का जो फार्मूला यूज करते हैं वो उस जमाने में ही आर्यभट्ट ने दे दिया था, जो आज से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता था। अब आते हैं जीरो पे। While numerals had been use earlier, तो जीरो के अलावा जो बाकी जो एक से नौ तक नंबर थे वो तो पहले भी यूज हुआ करते थे। Mathematician in India now invented a special symbol for zero. तो उसके बाद क्या होता है, इंडिया के मैथमेटिशियन स्पेशली आर्यभट्ट ने क्या किया, एक जीरो सिंबल जो है उसका खोज किया। And this system of counting was adopted by the Arabs and then spread to Europe. तो भारत में इसका खोज हुआ, उसके बाद इसको सबसे पहले अरब देशवासियों ने इसको क्या किया, अपनाया, और अरब से धीरे धीरे ये यूरोप में भी फैल गया। सब लोग अब क्या होने लगा, जीरो का उपयोग करने लगे। It continues to be in use throughout the world. उसके बाद से ये पूरे विश्व में जीरो का यूज होने लगा। तो याद रखिएगा जीरो जो है वो भारत का ही then है। अब हम लोग एनसीईआरटी का लास्ट टॉपिक पे आ रहे हैं, एल्सवेयर, जो कि उस टाइम कंटेम्प्ररी पीरियड में बाकी के दुनिया में क्या चल रहा था उसको हम लोग देखते हैं। तो paper has become a part of our daily life. अभी क्या है, अभी हमारी ज़िंदगी में पेपर जो है उसका काफ़ी ज़्यादा रोल हो गया है। पेपर, बहुत लोग न्यूज़पेपर मत समझ लीजिएगा, <laughs> सीधा पेपर, कोई भी पेपर जो है उसका हमारे डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण पार्ट है। कुछ भी आप करते हुएगा उसमें पेपर का रोल आपको दिख जाएगा। The books we read are printed on paper. हम लोग जो किताब पढ़ते हैं उसको पेपर पे ही तो प्रिंट किया हुआ रहता है। And we use paper for writing. हम लोग कुछ लिखना होता है उसके लिए भी पेपर का यूज करते हैं। तो paper was invented in China about 1900 years ago by a man named Cai Lun. ठीक है, तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोग बोल रहे हैं सॉरी, <laughs> चाइना वालों ने, चाइना के ही एक व्यक्ति जो है काइलून नाम का, उन्होंने 1900 ईयर्स अगो, अभी से 1900 साल पहले क्या किया, पेपर का आविष्कार किया। अभी से 1900 ईयर्स अगो मतलब क्या, हंड्रेड एडी के आसपास में। ठीक है, तो अभी जो बोले ना, अभी कुछ एक्यूरेट पीरियड आपको पता ही नहीं लगेगा कि ये जो रामायण महाभारत का बात हुआ ये कब का है। ठीक है, एक अंदाज़ा लगाया जा रहा है, कहीं पे गुप्ता पीरियड पता चल रहा है, कहीं हर्षवर्धन के बाद का पीरियड पता चल रहा है, तो कन्फ्यूजन काफ़ी ज़्यादा क्रिएट होगा। ये जो है ये थोड़ा एक्यूरेट है क्योंकि वहाँ के लोग थोड़ा बहुत रिकॉर्ड रखते भी थे।
तो काइलून नाम का, काइलून है या चाइलून है पता नहीं, चाइना वालों में कोई खास दिलचस्पी रखना भी नहीं है अपने को। देखते हैं, ही बीट प्लांट फाइबर्स, उन्होंने क्या किया, उसने प्लांट के फाइबर को बीट किया यानी कि पीटा। उसके बाद cloth, rope and bark of trees, उसके बाद कपड़े को, रोप को, रस्सी को और बार्क ऑफ ट्रीज को। उसके बाद क्या किया, सोक दिस इन वाटर, और इस सबको एक साथ पानी में क्या किया, फूलने के लिए पानी में डाल दिया। एंड देन प्रेस्ड, उसके बाद उसको दबा दिया और दबाने के बाद drain and dry the pulp to create paper. तो उसका जो छाल बनाना, तो पानी को तो उसमें से निकाल दिया, उसके बाद उसको सुखा करके उसका जो छाल बचा, एक तरह से जो पल्प बचा, उसको क्या किया, पेपर के रूप में क्रिएट करा। Even today handmade paper is made through a similar process. ये जो 1900 साल पहले किया, आज भी अगर हाथ से अगर जो पेपर बनाया जाता है, हालांकि अभी तो मशीन से बनता है, लेकिन अगर हाथ से जो बनाते हैं जो लोग, तो वो क्या होता है, सेम प्रोसेस जो उस टाइम यूज होता था आज भी वैसे ही बनाया जाता है लगभग। The technique of making paper was a closely guarded secret for century. ये चाइना वाले काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रखते हैं, आपको तो पता ही होगा। तो उन लोगों ने क्या किया, इस टेक्निक को काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रखा, यानी कि बाकी लोगों को पता नहीं होने दिया। It reached Korea about 1400 years ago, लगभग अभी से 1400 साल पहले ये कोरिया में पहुंचा। ठीक है, अब कोरिया अभी दो है, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, तो एक्यूरेटली कौन से कोरिया में पहुंचा वो तो बताना मुश्किल है क्योंकि नहीं दिया हुआ है। तो कोरिया में पहुंचा 1400 साल पहले और खोज कब हुआ था, 1900 साल पहले। लगभग ये लोग 500 साल तक क्या रखे, इसको सीक्रेट रखे। And spread to Japan soon after. और कोरिया के बाद क्या होता है, ये जापान में भी धीरे धीरे फैल जाता है ये टेक्निक, जापानियों को भी पता चल जाता है। It was known in Baghdad around 1800 years ago. तो ये बगदाद वाले को कब पता चलता है, तो बगदाद जो अभी कहाँ है, अफगानिस्तान के आसपास वाले क्षेत्र में, तो 1800 साल पहले जो है बगदादियों को ये पता चला। And from Baghdad it spread to Europe, Africa and other parts of Asia including the subcontinent. तो बगदाद से ही उधर यूरोप वाले को पता चला, नीचे अफ्रीका जो है उसको पता चला, और उसके साथ साथ एशिया के और भी जो देश है उन लोगों को भी पता चला, और इंक्लूडिंग द सब कॉन्टिनेंट, यानी कि हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है इसको भी उसी टाइम पता चला। तो यहाँ पे हम लोगों का क्लास सिक्स का History सीरीज समाप्त हुआ। बहुत जल्द हम लोग क्लास सेवेंथ का History सीरीज स्टार्ट करेंगे। क्लास सिक्स का पॉलिटिकल साइंस सीरीज भी चल रहा है, क्लास सिक्स का ज्योग्राफी सीरीज भी खत्म हो गया। आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप आपको और भी जो सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो हमारा lecture, कम समय में आपको बेटर नॉलेज देने का हम लोगों ने कोशिश करा था और उसको हम लोगों ने पूरा किया, तो अगर आपको लगता है कि हाँ लेक्चर्स अच्छा था तो आप अपने दोस्तों में या जिसको भी आप शेयर कर सकते हैं आप कर सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था अभी तक तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इतना ही, thank you for watching, stay tuned with us.